आपका अरविंद Kejriwal की अरेस्ट को लेके क्या सोचना है?
जो बोया है वो काट रहा है।
<laughs> वो तो आम आदमी है यार, वो तो बिल्कुल एंटी करप्शन के बिल्कुल फ्रंट लाइन पे आदमी है।
आ, आम आदमी इतना आम है कि आम खा रहा है डायबिटिक होके। है चार अंडे खा रहा है वो नवरात्रि में। मैं उसका देखा नाश्ते में यार इतना आदमी नाश्ता कर रहा है और डायबिटिक आदमी हो तुम आलू खा रहे हो आम खा रहे हो तो नहीं वो आदमी धूर्त है वो आम आदमी नहीं है उसको धूर्त आदमी पार्टी धूर्त हिंदी का शब्द है जो चालाक से मतलब काइयाँ और चालाक उन सबसे ऊपर का शब्द है कि वो वो मकियावेलियन टाइप का वो विलन है।
क्यों दूर क्यों? हम्म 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 हम्म। क्या ये मतलब ये जैसे ध्रुव राठी मोदी जी के बारे में ये बोलेगा, क्या ये आप as Modi respecter Modi admirer projection नहीं कर रहे अरविंद Kejriwal पे?
नहीं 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 नहीं, नहीं मैं तो प्रूव कर दूंगा ना।
नहीं नहीं अच्छा अच्छा अच्छा।
आपने तो या ध्रुव राठी ने एक भी ढंग का एग्जाम्पल नहीं दिया वो तो खाली वो मतलब रेटोरिक जो है वो बांटता रहा। मैं तो उदाहरण दे रहा हूँ ना आपको।
हाँ बताओ कैसे?
दिल्ली गवर्नमेंट जिस प्रॉमिस पे आई एजुकेशन का मॉडल आपने भी सुना होगा न्यूयॉर्क टाइम्स ने भी छाप दिया।
हम्म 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 हम्म
एजुकेशन मॉडल की धांधली ये थी शीला दीक्षित के टाइम में दिल्ली की सरकारी स्कूल बहुत अच्छे से फंक्शन कर रहे थे उनको प्रतिभा विकास विद्यालय का दर्जा दिया गया और उसमें गरीबों के बच्चे पढ़ रहे थे और उस टाइम में इनका इनटेक जो है मतलब एडमिशन्स जो है ना इंक्रीज कर रहा था गरीब बच्चों का।
हम्म
Kejriwal जी आते हैं इनके हैंडसम सिसोदिया शिक्षा मंत्री जी आते हैं जो हम चमका देंगे। संभवतः 1230 स्कूल्स हैं इनके अंडर में। इसमें से केवल आठ स्कूल को इन्होंने चमकाया है वास्तव में जिसमें स्विमिंग पूल्स हैं जिसमें स्मार्ट क्लासेज हैं इस तरह की व्यवस्थाएं हैं।
हम्म
उसी को ये फोटो छाप छाप के यूएन तो पता नहीं मंगल ग्रह चांद हर जगह पे फोटो तो बधाई हो दिल्ली हमने ये कर दिया है इस टाइप से इन्होंने दिखाया ठीक है।
हम्म। हाँ हाँ
उसके बाद क्या हुआ कि आपने स्कूल बनाया आपने जो है स्मार्ट क्लासेज बना दिया हम मान लेते हैं बारह सौ में कर दिया तो आपका रेट ऑफ एडमिशन डाउन क्यों हो रहा है? ड्रॉप आउट्स इनके ज़्यादा हो रहे हैं।
हाँ।
इनका टेंथ और ट्वेल्थ में परसेंटेज ऑफ पासिंग परसेंटेज जो है ना वो नीचे जा रहा है लगातार। ये परसेंटेज बताएंगे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स नहीं बताते हैं। नाइन्थ में ये उन बच्चों को होल्ड कर लेते हैं जो कमज़ोर होते हैं। एलेवेंथ में उन बच्चों को होल्ड कर लेते हैं जो जो साइंस में कमज़ोर होते हैं ताकि वो ट्वेल्थ में एग्ज़ाम ना दे सके।
हम्म।
गरीब बच्चों का एडमिशन नहीं लिया जा रहा है और आप देखेंगे कि प्राइवेट स्कूल में एडमिशन का रेट ऊपर जा रहा है गवर्नमेंट स्कूल में कम आ रहा है। तो ये कौन सा आम आदमी के लिए भलाई कर रहे हैं? दूसरी बात आम आदमी पार्टी मोहल्ला क्लिनिक भी खोल रही है और मोहल्ला ठेका भी खोल रही है साथ में।
हम्म।
ठेके मतलब टेट्रा पैक में दारू बिक रही दिल्ली में, एक के साथ एक फ्री।
हम्म। उसमें क्या बुराई है? पिए आदमी, उसकी फ्रीडम है।
फ्रीडम है, लेकिन उसके बाद कम से कम तुम जो मोरालिटी की बात करते हो, आदर्शों की बात करते हो, वो तो ना करो फिर।
खैर अन्ना हजारे से तो खुद को डिस्टेंस, अन्ना हजारे गांधीवाद से तो खुद को डिस्टेंस कर चुके हैं।
तो ये कौन सा वाद, ये अरविंदवाद है, कोई वाद तो होगा जिसमें ये हम कह सके कि नहीं दारू पीना बहुत बढ़िया बात है।
नहीं, बहुत बढ़िया नहीं कह रहे, बट आम बात है ये तो कह सकते हैं।
आम बात है, उसके इम्प्लीकेशंस क्या क्या होते हैं।
हाँ
बिहार में आपको पता है दारू बैन हो गया, और मैं आपको अपने आंगन की बात बताता हूँ।
बिल्कुल। हम्म।
हमारे तरफ आंगन का सिस्टम होता है, मतलब घर अलग होगा, परिवार अलग, बट एक ही चूंकि परदादा हमारे एक थे तो हो सकता है शेयर करते हो।
सही सही।
जब तक दारू बैन नहीं हुआ था, हालांकि मैं दारू बैन के पक्ष में नहीं हूँ, मैं पीता नहीं हूँ, but still I don't want that to ban.
हम्म। Agree with the ban policy. हाँ हाँ।
दारू पी के आता था, मारता था, और ये आपको हर गांव में ढेर सारे ऐसे घर मिल जाएंगे।
हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट।
डोमेस्टिक वायलेंस जो है, जब दारू बैन हुआ ना, rate of domestic violence suddenly drop हुआ है बिहार में।
हाँ हाँ। अच्छा, मैं मान सकता हूँ ये बात, क्योंकि दारू पी के आदमी आउट ऑफ कंट्रोल जाता ही जाता है।
जी, वो आउट ऑफ कंट्रोल जाता ही नहीं, बल्कि उसको एज एन एक्सक्यूज वो यूज करता है कि यार मैं तो नशे में था, मैंने तुझे गाली दे दी, इस टाइप। वो नशे में रहे, उसको दो बांस मार दो तो उसका नशा तुरंत उसी वक्त उतर जाता है।
सही बात है, ये भी सही बात।
जो नशे के नाम पे खेलते हैं ना, तो वो है।
हाँ हाँ।
तो डोमेस्टिक वायलेंस जो है, ये मतलब स्टडीज़ हैं इसको प्रूव करने के लिए कि आप अगर दारू बंद करवा दो एक्सेस, तो विड्रॉल सिम्टम्स तो होंगे।
हम्म हम्म।
ऐसा नहीं है कि बिहार में दारू बिकनी बंद हो गई, अभी वो चार गुना रेट पे बिक रही है और बच्चे गांजा पी रहे हैं बिहार के, ये भी उसका एक एस्पेक्ट है।
हम्म हम्म ब्लैक में बिकती है। हाँ हाँ। हाँ हाँ।
बट स्टिल दारू नहीं पीने के कारण जो है, या उसका एक्सेस, जो आदमी हर रोज पीता था ना, अब सप्ताह में एक दिन पी रहा है, तो डोमेस्टिक वायलेंस भी उसी रेट से जो है गिरा है।
हम्म।
तो जब आप मोहल्ले में खोल देते हो ना, तो फिर आप इतने पढ़े लिखे हो, फिनलैंड आपके आदमी जा रहे हैं स्टडीज़ के लिए और पता करने के लिए, आपको ये बात समझ में नहीं आती कि दारू की दुकानों को क्यों पर्पसफुली मार्केट स्पेसेस में कहीं दूर जो है वो रखा जाता है, जाली वाली लगवा करके। आप इतना, मतलब मैं, आप कोलंबिया वहाँ से पढ़ के आया, मैं रूस गया था, वहाँ पे सिगरेट की पैकेट्स डिस्प्ले नहीं होती हैं, वो काले पॉलीथीन में ना, जैसे हमारे यहाँ नैपकिन जो हाँ सैनिटरी पैड्स होते हैं वैसे देते हैं ना, वहाँ आपको रैप करके छुपा करके दिया जाता है।
हम्म। हम्म हम्म सैनिटरी नैपकिन देते हैं। हाँ हाँ। ताकि लोगों को दिखे ना।
आपको, मेरा दोस्त था, स्मोक करता था, वो खोज रहा था और उसने ड्राइवर को, उबर वाले को, ट्रांसलेशन वाले से बोला सिगरेट कहाँ मिले, तो मॉल में ले गया उसको, बोला यहाँ तो है ही नहीं। फिर उसने दिखाया फिर से ट्रांसलेट, वो कहीं छुपा हुआ था, उसने निकाल करके दिया। तो आप इस तरह से डिस्करेज करते हो, क्यों लिखते हो सिगरेट पीने से कैंसर होता है, दारू पीने से फलाना होता है, ये सब।
बिल्कुल बिल्कुल हाँ।
आप उसको जब सोसाइटी में इस स्तर से अवेलेबल कर दोगे तो फिर वो मोरालिटी तो मतलब मॉरल एस्पेक्ट और आदर्शवादी राजनीति और ये सब उनको आपको क्लेम नहीं करना चाहिए। तो एक तो ये चीज़ हो गई, ठीक है।
ठीक ठीक। हम्म।
उसके बाद फिर आप, आपने घोटाला करने के लिए क्या क्या प्रपंच किए हैं वो पूरा अभी तो कोर्ट में चल ही रहा है, उसके तार बहुत आगे तक जुड़े हुए हैं। मुझे लगता है उस पर यदि बात करेंगे एक घंटा उस पर जो है निकल जाएगा।
हम्म हम्म हम्म।
तो हम मान के चलें या आपको नहीं मानना है मत मानिए, बट कि
नहीं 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 मैं मैं, मैं मानने को रेडी हूँ। सिर्फ एक जो सबसे स्ट्रॉन्ग डिफेंस सामने से आता है वो ये है कि मनी ट्रेल आपको मिली नहीं, पर आपने
मनी ट्रेल कैसे नहीं मिली? मनी ट्रेल ही तो दिखा रहे हैं जिससे इनको बेल नहीं मिल रहा, इनको मनी नहीं मिल रहा है, ट्रेल एस्टेब्लिश्ड है।
हाँ। अच्छा।
अब देखिए, फिर आप इस बात को समझिए, एक घोटाला होगा और आज के समय में यदि हो रहा है तो उसकी कॉम्प्लेक्सिटीज़ और लेयरिंग बहुत अधिक होगी ताकि वो बच के निकल सके, ठीक है।
हम्म। सही बात। हम्म।
अब इसमें जब तक मान लीजिए 20 इंडिविजुअल्स इन्वॉल्व हैं, 20 के 20 जब तक नहीं पकड़े जाएंगे, आप सारे तार को जोड़ करके एक स्टोरी जो आप पब्लिक को कहना चाह रहे हैं आप नहीं कह पाएंगे, ठीक है।
हम्म ठीक है। हम्म।
तो अभी यहाँ क्या हुआ है कि तेरह लोग मान लीजिए कि फंसे हैं, सात का लिंक गायब है, लेकिन तेरह लोगों ने जो एविडेंस दिए हैं और जो पॉलिसी की वर्डिंग है, यार पहले आ, मतलब
हम्म। हम्म। कागजात है। हाँ हाँ हाँ। पहले आठ परसेंट फिर बारह परसेंट कर दी।
ड्यू और ड्यूटी देखिए ना, ड्यूटी पहले तुम मतलब डिस्ट्रीब्यूशन का जो कमीशन होता था पहले यार तीन रुपया या तीस रुपया था, अब सीधा जो है तीन गुना या दस गुना कर दिया, तीन सौ रुपया पर बोतल, एक जो खंभा बोलते हैं लोग उस पर उसमें जो आता है इस टाइप, वो तो दिख रहा है ना कि वो कहाँ जा रहा है वो पैसा।
हाँ। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
तुम यार जो चीज़ पहले, और वो पैसा तुम वसूल किससे रहे हो? दिल्ली की जनता पे कर रही है ना, टैक्स मनी है, उसका तुम यूज कर सकते थे ना एक और स्कूल खुलवाने में जो तुम क्लेम करते हो, कुछ भी करने में।
हम्म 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 टैक्स मनी है। हम्म हम्म। या एक और स्कूल को बेटर करने में। हाँ हाँ जी।
आपने क्या किया, वो आपने डिस्ट्रीब्यूटर को दे दिया, तो डिस्ट्रीब्यूटर तुम्हारे जमाए थोड़े है, दामाद तो नहीं है ना भाई कि तुमने मतलब दे दिया, गिफ्ट ले लो, दहेज में ले जाओ। डिस्ट्रीब्यूटर क्विड प्रो को भी कुछ होता है ना, तो वो घुमा के कहीं से देगा तुमको, और वो ऐसा मतलब मूर्ख तो है ना कि तुमको हार्ड कैश आके देगा।
हाँ। बिल्कुल। हम्म हम्म।
लेकिन ये लोग इतने मूर्ख हैं कि हार्ड कैश इन्होंने दिया गोवा elections में, तो उसमें गोवा elections में इनके कैश के ट्रेल्स मिले हैं।
हम्म।
और नहीं तो आज के समय में मैं बता रहा हूँ भाई साहब कि जुडिशरी जिस स्तर की है ना, उसमें इसको बेल नहीं मिलना और साल साल भर से बेल नहीं मिलना, that itself is a proof of their corruption.
So you are saying that judiciary is independent enough to decide for themselves कि इसको बेल दे देनी चाहिए अगर ये इनोसेंट है, बट you are कि वो नहीं दे रहे, इसका मतलब ये है कि there is some corruption there.
नहीं नहीं, उल्टा, उसका उल्टा।
हाँ फिर क्या?
मैं ये बोल रहा हूँ कि जुडिशरी के आप इन सब हाई प्रोफाइल केसेस में जब देखोगे, जुबैर फंसेगा तो कैसे ओवर प्रोटेक्टिव हो जाती है, तुरंत डेट मिल जाएगा, अर्नब फंसेगा तो आठ दिन में उसको बेल मिलती है।
हम्म हम्म हम्म।
ये मैं बोल रहा हूँ कि एक टिल्ट वाली जुडिशरी के टाइम में जब इनके तरफ के लॉयर्स, अभिषेक मनु सिंघवी भारत का टॉप लॉयर है और उसके बाकी जजेस के क्या साथ क्या संबंध है वो कोई भी लीगल फ्रेटर्निटी का आदमी जानता है, जो एक ईमेल दे करके डेट ले लेता है।
हम्म। हम्म, हम्म, बिल्कुल। हम्म हम्म।
मुझे और आपको एक ईमेल दे, आपके तो फादर लॉयर हो सकता है आपको मिल भी जाए, मुझे तो नहीं मिलेगा भाई, तो तो मुझे तो नहीं मिलेगा।
नहीं नहीं मिलती भाई साहब। हम पे ये इल्ज़ाम बहुत लगा है। हाँ हाँ हाँ।
सत्तर हज़ार केसेज पेंडिंग है, तुम्हें तुरंत मिल जाता है डेट, या तुम्हें उसी वक्त इमीडिएटली भी हियरिंग मिल जाती है कि ठीक है हम सुन लेंगे इस तरह का।
हाँ। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म।
इतना टिल्ट होने के बाद भी आखिर ईडी डॉक्यूमेंट में क्या दिखाती है जजेज को? सीडी तो नहीं दिखा रही है जज की कि भाई तुम्हारी सीडी हमारे पास है। कितने बार एक ही जज को दिखाओगे यार?
<laughs> ठीक है।
तो वो कुछ तो दिखा रहे होंगे जिसको देख कर कहता है कि नहीं नहीं इसको रखो अभी अभी जेल में रखो।
ठीक ठीक।
तो वो मैं बोल रहा हूँ कि हेविली टिल्टेड आस्पेक्ट एक है जुडिशरी का, उसके बाद भी यदि इन लोगों को बेल तक नहीं मिल पा रही है तो फिर मतलब लेट्स वेट इट आउट, ये पक्का करो।
Guys, if you're enjoying the clips that we are putting out on this channel, you can consume all our podcasts in small clips right here. We chunk them together and release them just for your convenience. Do not forget to press the subscribe button.